भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा में श्रद्धालुओं की उमड़ी भीड़। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने की पूजा अर्चना। भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ मौसी बाड़ी पहुँचे भगवान। माल और सेवा कर जीएसटी दिवस आज। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, जीएसटी कर संग्रह में लगातार हो रही है वृद्धि। देवघर एयरपोर्ट से अब बोइंग सात भी भरेगा उड़ान। मिला एरोड्रम का लाइसेंस 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे उद्घाटन। और सिंगल यूज प्लास्टिक पर आज से देश भर में प्रतिबंध लागू। इसके उत्पादन, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर रहेगी पाबंदी। नमस्कार, खबरें झारखंड में आपका स्वागत है। मैं हूँ सरोज झा। आप सभी को रथ यात्रा की ढेरों शुभकामनाएँ। और अब समाचार विस्तार से। ओडिशा में आज सुबह शुरू हुई विश्व प्रसिद्ध रथ यात्रा लाखों श्रद्धालुओं ने हिस्सा लिया। प्रभु जगन्नाथ, भाई बलराम और बहन सुभद्रा अपने अपने रथों में सवार होकर सूरज डूबने से पहले तकरीबन तीन किलोमीटर दूर मौजूद गुंडीचा मंदिर पहुँचे, जो कि भगवान की मौसी का घर माना जाता है। यहाँ भगवान जगन्नाथ अपने भाई बहन के साथ सात दिन तक रुकेंगे, फिर इन्हीं रथों में सवार होकर अपने मुख्य मंदिर लौटेंगे। बारहवीं शताब्दी से चली आ रही इस यात्रा में हर वर्ष भगवान जगन्नाथ, भगवान बलभद्र और देवी सुभद्रा के विग्रह जगन्नाथ मंदिर से गुंडीचा मंदिर के लिए प्रस्थान करते हैं। रथ यात्रा के सुचारू संचालन के लिए सुरक्षा के व्यापक प्रबंध किए गए थे। इधर राजधानी रांची सहित राज्य भर में रथ यात्रा को लेकर श्रद्धालुओं में भारी उत्साह देखा जा रहा है। रांची के जगन्नाथपुर मंदिर में भगवान जगन्नाथ, बड़े भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा की पूजा अर्चना के बाद शाम में रथ यात्रा निकाली गई। जगन्नाथपुर स्थित मुख्य मंदिर से मौसीबाड़ी के लिए निकाली गई रथ यात्रा में इस बार आम लोग भी शामिल हो पाए। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी रांची स्थित भगवान जगन्नाथ मंदिर पहुँचे और पूजा अर्चना के बाद रथ यात्रा में भी सम्मिलित हुए। जगन्नाथपुर में रथ यात्रा के दौरान नौ दिनों तक मेला लगता है। वहीं ऐतिहासिक जगन्नाथ रथ यात्रा को लेकर सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। एक जुलाई को रथ यात्रा और दस जुलाई को घुरती रथ के दौरान ट्रैफिक रूट में भी बदलाव किया गया है।
झारखंड समेत देश भर में पिछले कुछ दिनों से कोरोना संक्रमण का दायरा फिर से बढ़ता जा रहा है। देश में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस संक्रमण के 17,070 नए मामले सामने आए हैं, जबकि इस दौरान 14,413 लोग स्वस्थ भी हुए हैं।
अठानवे फीसद हो गया है। साप्ताहिक पॉजिटिविटी रेट वर्तमान में तीन दशमलव पाँच नौ प्रतिशत दर्ज किया गया। दैनिक पॉजिटिविटी रेट तीन दशमलव चार शून्य फीसद।
इधर झारखंड में पिछले 24 घंटे के दौरान इक्यावन नए संक्रमितों की पुष्टि हुई, जबकि 27 कोरोना वीरों ने इस बीमारी को हराकर जिंदगी की जंग जीती है। राज्य में फिलहाल कोरोना के 308 सक्रिय मामले शेष हैं, जबकि रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव सात शून्य फीसदी है। कोरोना के खिलाफ जारी जंग में टीकाकरण अभियान में देश ने एक और नया कीर्तिमान स्थापित किया है। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय के अनुसार देश में अब तक एक सौ संतानवे करोड़ चौहत्तर लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। राष्ट्रपति पद के लिए एनडीए की प्रत्याशी द्रौपदी मुर्मू आज हिमाचल प्रदेश के बद्दी में पहुंची। इस दौरान उनका केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर और सीएम जयराम ठाकुर समेत अन्य नेताओं ने जोरदार स्वागत किया। इसके बाद वो दून विधानसभा क्षेत्र के किशनपुरा स्थित होटल ली मैरियट में भाजपा विधायक दल की बैठक में शामिल हुई। इस दौरान उन्होंने बताया कि जिस दिन उनकी उम्मीदवारी की घोषणा हुई उस दिन वो घर में बैठी थी कि अचानक फोन आया और उन्हें एनडीए से राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार के तौर पर चुने जाने की जानकारी दी गई। उन्होंने हिमाचल के मंत्रियों और विधायकों से शत प्रतिशत समर्थन की उम्मीद जताई।
पाकर धन्य महसूस करती हूँ। हिमाचल प्रदेश का इतिहास अपना ही प्राचीन है, उतना ही प्राचीन है जितना कि मानव अस्तित्व का अपना इतिहास है। वेद हो या शास्त्र, हिमाचल के चर्चा आपको मिल ही जाएगा। हिमाचल का इतिहास बहुत ही गौरवशाली रहा है। मध्यकाल में गोरखा साम्राज्य से लेकर सिख साम्राज्य के शासन, स्वतंत्र आंदोलन, स्वतंत्रता आंदोलन में महत्वपूर्ण भूमिका, प्रजामंडल के ब्रिटिश शासन के खिलाफ आंदोलन और गद्दर पार्टी की गतिविधियों का भी गढ़ रहा हिमाचल।
केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी अग्निपथ योजना को लेकर सिमडेगा जिले में भ्रांतियाँ दूर हो रही हैं। सेना में बहाली की तैयारी कर रहे युवा एडिसन मिंज, गोलू प्रसाद, बिरंजनी मिंज और मुकेश उरांव ने कहा कि वे शुरुआती दौर में योजना के सभी पहलुओं को समझ नहीं पाए थे, जिससे मन में संदेह था। योजना अच्छी है और देश हित में है, इसमें अधिक से अधिक युवाओं को देश सेवा का अवसर मिलेगा।
अग्निपथ स्कीम जो लाया है श्री नरेंद्र मोदी जी तो उसको अच्छी तरह से देखे, न्यूज़ सब सुने, समझे, उसके बाद अच्छा ही लगा कि ये स्कीम जो आया है काफ़ी अच्छा है और देश के लिए क्या बोलते हैं बहुत ही अच्छा है। तो इससे सभी युवाओं को ये इंडियन आर्मी में जाने का एक अवसर मिलेगा, क्योंकि आजकल देख, देख रहे हैं कि बेरोजगार काफ़ी बढ़ते ही जा रहा है, तो सबको मौका मिलेगा जाने में। और क्या ही बोले, फिलहाल सब चीज़ ठीक ही चल रहा है और हम लोग का ट्रेनिंग अभी अच्छा ही चल रहा है। तो वेट है आर्मी का जो रैली होने वाला है उसमें हम लोग भाग लेंगे काफ़ी बढ़ चढ़ के, और हमारे दोस्त लोग भी लगे हुए हैं। तो।
और एम के अग्निपथ नरेंद्र मोदी जी ने नया योजना निकाले हैं। इसके पहले पंद्रह साल का नौकरी था, इसे अभी चार साल का किया गया है। और हम अपने युवाओं से कहना चाहता हूँ कि ये जो पहले पंद्रह साल का था, ये चार साल में ज़्यादा युवा जा सकते हैं। और सब अत्यंत ज़्यादा से ज़्यादा देश सुरक्षा के लिए युवा जा सकते हैं।
सेना में बहाली के लिए युवाओं को प्रशिक्षण दे रहे मुझे कुछ करना है संस्था के संस्थापक सह पूर्व सैनिक रविशंकर साहनी ने कहा कि अग्निपथ अच्छी योजना है।
अभी जो अग्निपथ स्कीम सरकार के द्वारा निकाली गई है तो ये स्कीम जो है तरह से देखा जाए तो ये काफ़ी अच्छा है।
अब युवाओं की सोच बदली है और वे पूरी ऊर्जा के साथ तैयारी में जुट गए हैं।
इसमें शुरुआती के दिनों में बच्चों को इसके बारे में डीप जानकारी नहीं मिली और धीरे धीरे करके इसमें जो है सभी बातों को अच्छे तरीके से समझाया गया। बच्चों को भी इसका असर आजकल देखने को मिल रहा है। उनमें जो है पहले और आज के डेट में जो है ये काफ़ी परिवर्तन आया है। उनका जो एक माइंडसेट था वो अब आपका चेंज हो गया है और वो फिर से तैयारी में लग चुके हैं। लेकिन।
केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि जीएसटी कर संग्रह में लगातार वृद्धि हो रही है और जून महीने में ये बढ़कर एक लाख चौवालीस हजार करोड़ रुपए से अधिक हो गई है। नई दिल्ली में पांचवें वस्तु और सेवा कर दिवस के अवसर पर उन्होंने कहा कि अप्रैल के बाद जून महीने में जीएसटी संग्रह में सबसे अधिक बढ़ोतरी हुई है।
We are now reversing that and showing that the GST revenues remain above 1.40 lakh crores. So 1.40 seems to be the rough bottom line. We are not going below that. We are only collecting more than that. So the existential crisis that Vivek Johri spoke about.
जैक द्वारा संचालित इंटर कॉमर्स में चंद्रपुरा की छात्रा निक्की कुमारी ने पूरे झारखंड राज्य में टॉप किया है। इस सफलता पर निक्की कुमारी को बधाई देने का तांता लगा हुआ है। इसी कड़ी में आज शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने बारहवीं कॉमर्स टॉपर निक्की से उसके चंद्रपुरा स्थित आवास पहुंचकर मुलाकात की। साथ ही निक्की को मंत्री ने गुलदस्ता देकर शुभकामनाएँ दी और उसके उज्जवल भविष्य की कामना की। इस मौके पर शिक्षा मंत्री ने निक्की कुमारी को साढ़े तीन लाख रुपए की प्रोत्साहन राशि देने की घोषणा की है। नई उत्पाद नीति लागू होने के बाद दो महीने में राज्य सरकार को करीब 370 करोड़ राजस्व की प्राप्ति हुई है। विभाग की ओर से आज ये जानकारी दी गई है कि मई महीने में करीब 188 करोड़ रुपए राजस्व की प्राप्ति हुई थी, जबकि जून महीने में लगभग 180 करोड़ रुपए की राजस्व प्राप्ति हुई। देवघर एयरपोर्ट से आप जल्द ही उड़ान भर सकेंगे। इसको डीजीसीए से अपग्रेडेड लाइसेंस मिल गया है। देवघर एयरपोर्ट के शुरू होने से संथाल परगना इलाके में विकास में और तेजी आएगी। खास बात यह है कि 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस हवाई अड्डे का उद्घाटन करेंगे। संताल परगना क्षेत्र के देवघर हवाई अड्डे को अपग्रेडेड हवाई अड्डा भी लाइसेंस मिल गया है। इससे देवघर एयरपोर्ट से बड़े कमर्शियल उड़ानों के ऑपरेशन का रास्ता भी साफ हो गया है। एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने ट्वीट कर जानकारी दी है। इसका मतलब ये हुआ कि देवघर एयरपोर्ट से अब एयरबस 321, बोइंग 737 टाइप और समकक्ष विमानों तक के वाणिज्यिक विमानों के संचालन की अनुमति मिल गई है। सिंगल यूज प्लास्टिक यानी एक बार उपयोग में आने वाले प्लास्टिक पर प्रतिबंध आज से देश भर में लागू हो गया है। आज से सिंगल यूज प्लास्टिक वस्तुओं के उत्पादन, आयात, भंडारण, वितरण, बिक्री और उपयोग पर पाबंदी रहेगी।
इसी अभिशाप से मुक्ति पाने के लिए आखिरकार देश भर में आज से सिंगल यूज प्लास्टिक पर पूरी तरह प्रतिबंध लागू कर दिया गया है। जैसा कि इसके नाम से ही जाहिर है कि एक बार इस्तेमाल करने के बाद इसे फेंक दिया जाता है। इसका नतीजा ये होता है कि जगह-जगह आपको प्लास्टिक कचरे का अंबार देखने को मिल सकता है। इस अभियान के तहत प्लास्टिक की वस्तुओं के निर्माण, भंडारण, आयात, वितरण, बिक्री और उपयोग पर प्रतिबंध लागू है। सिंगल यूज प्लास्टिक से बने 19 उत्पादों को इस पाबंदी के दायरे में रखा गया है। इनमें प्लास्टिक स्टिक वाले ईयरबड्स, यानी कि जिनसे आप कान साफ करते हैं, प्लास्टिक के झंडे, कैंडी और आइसक्रीम स्टिक, थर्मोकोल, plastic के कप, प्लेट और कटलरी जैसे उत्पाद शामिल हैं। इसका उद्देश्य सिंगल यूज प्लास्टिक के कचरे से होने वाले प्रदूषण से निजात पाना है। सरकार के दिशा निर्देश के अनुसार प्रतिबंध का उल्लंघन करने पर दंडात्मक कार्रवाई की जाएगी।
इधर झारखंड में भी आज से सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध लागू हो गया है। अब सिंगल यूज प्लास्टिक के इस्तेमाल, बिक्री और भंडारण करने वालों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनसे जुर्माना वसूला जाएगा। रांची नगर निगम की ओर से भी सिंगल यूज प्लास्टिक पर प्रतिबंध को लेकर विशेष अभियान चलाया जाएगा। इन उत्पादों में प्लास्टिक स्टिक युक्त ईयरबड्स, प्लास्टिक की डंडियां, प्लास्टिक के झंडे, कैंडी स्टिक, आइसक्रीम की डंडी, थर्मोकोल की सजावटी सामग्री, प्लेट, कप, गिलास, चम्मच, चाकू और ट्रे शामिल हैं। झारखंड में पूर्वी पश्चिमी टर्फ लाइन के असर आने से आने वाले तीन दिन तक कुछ जगहों पर भारी और कई अन्य इलाकों में हल्की बारिश के आसार हैं। रांची स्थित मौसम विज्ञान विभाग के वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने बताया कि रांची में भी हल्के दर्जे की बारिश हो सकती है। इस दौरान कुछ स्थानों पर गरज के साथ वज्रपात होने की भी संभावना है। राजधानी रांची में हो रही बारिश के कारण कई निचले क्षेत्रों में जल जमाव होने से लोगों की परेशानी बढ़ गई है। शहर के वार्ड नंबर 15 के बलदेव सहाय लेन में बारिश के कारण सड़क में पूरी तरह से पानी भर गया और कई घरों में भी पानी घुस आया है। इनरव्हील क्लब रांची के तत्वावधान में आज जरूरतमंदों के बीच सैनिटाइजर, भोजन और पानी का वितरण किया गया। इस मौके पर मेकन अस्पताल के पूर्व chief medical officer S K Mishra बतौर मुख्य अतिथि मौजूद थे। इस दौरान उन्होंने बच्चों को हाथ धोने के महत्व की जानकारी दी।
की तरफ से मैं बाकी लोगों को ये कहना चाहूँगा, एक दो बातें जरूर कहना चाहूँगा कि स्वस्थ रहने के लिए जितने भी उपाय हम लोग बताते हैं उनका जरूर पालन करें। और दूसरी चीज़ है, और इसमें खान पान, तंबाकू का उपयोग न हो, थोड़ी फिजिकल एक्टिविटीज हो, वर्जिश हो और तनाव मुक्त रहें। ये तीन चार बातों का ख्याल रखेंगे तो आजकल की जो सबसे बड़ी परेशानी है असंक्रामक बीमारियां, उनसे हम बच सकते हैं। और ये गैर संक्रामक बीमारियां जो हैं, जिसमें दिल की बीमारी, मधुमेह या कैंसर की बीमारी या लकवा मारने की बीमारी है, तो इन सब के जड़ में यही तीन चार तत्व हैं जिनके वजह से ये बीमारियां होती हैं। तो मैं।
असम की सेस्टा संस्था ने झारखंड में तीन दिवसीय एक्सपोजर विजिट किया। इस टीम ने झारखंड में मनरेगा एवं ग्रामीण विकास के कार्यों को देखा और समझा। टीम द्वारा बोकारो, खूंटी और रांची जिला में मनरेगा कार्यों के क्रियान्वयन के बारे में जानकारी हासिल की गई।
झारखंड में मनरेगा कार्यों का किस तरह से क्रियान्वयन हो रहा है और विभिन्न हितधारक कैसे कार्य करते हैं, इसकी जानकारी असम की सेस्टा संस्था ने हासिल की। 40 सदस्यीय टीम में चिरांग जिले के तीन प्रखंडों के इंजीनियर, ग्राम रोजगार सेवक, ग्राम प्रधान, पंचायत चेयरमैन के साथ सेस्टा के छह सदस्य शामिल थे।
प्रोसेस अगर एडॉप्ट करेगा तो हम लोग का बहुत डेवलप होगा और स्पेशली हम लोग का जो गांव का जो बाइडो है या दादा है वो लोग भी जान पाएगा कि उन लोगों का जो जमीन है वो जमीन में वो लोग क्या कर सकता है इन फ्यूचर में।
पहले दिन बोकारो जिले के पेटरवार और कसमार प्रखंड में मनरेगा के कार्यों के बारे में जाना। दूसरे दिन खूंटी जिले के तोरपा और गुमला जिले के कामडारा प्रखंड में मनरेगा के तहत आम बागवानी, कुआं, ट्रेंच कम बंड, तालाब, डोभा आदि विभिन्न संरचना के बारे में टीम ने जानकारी हासिल की। कामडारा प्रखंड में टीम के लोगों को मनरेगा के प्लानिंग प्रोसेस को मानचित्र के माध्यम से समझाया गया। टीम ने खूंटी जिले के उप विकास आयुक्त के साथ भी मनरेगा कार्यों के मॉनिटरिंग सिस्टम के क्रियान्वयन के संबंध में चर्चा की।
देखने को मिला है। एक्चुअली एक्सेप्टेशन तो वही था कि कुछ हुआ है तो उसको देखना है और उसको हम लोगों का जो आसाम में उसको इम्प्लीमेंट कैसे करना है वो उसको लेके आए थे हम लोगों का जो एक्सेप्टेशन था।
तीसरे और अंतिम दिन सप्तऋषि सेवा भवन तुपुदाना रांची में बैठक कर पिछले दो दिनों का अनुभवों को साझा किया गया एवं उनके द्वारा झारखंड के कार्यों को काफी सराहा गया। टीम ने विशेष रूप से एक्टिव महिला समूहों को धन्यवाद दिया, जिन्होंने काफी ऊर्जा के साथ कार्यों को अंजाम दिया है। असम की टीम हुसीर और दियाकेल पंचायत के कई गांवों में बड़े पैमाने पर मनरेगा के माध्यम से आम बागवानी से काफी प्रभावित हुई। खूंटी से ज्योत्सना की रिपोर्ट।
और अब कुछ खबर राज्य के विभिन्न जिलों से।
पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल द्वारा जगन्नाथपुर तथा नोआमुंडी प्रखंड अंतर्गत उत्क्रमित मध्य विद्यालय मोंगरा, उत्क्रमित मध्य विद्यालय बड़ानंदा और उत्क्रमित मध्य विद्यालय लोकेसाई का अवलोकन किया गया। इस क्रम में उपायुक्त ने स्कूलों के कमरे, पाकशाला और शौचालय का जायजा लेते हुए विद्यालय प्रबंधन समिति तथा बाल संसद के प्रतिनिधियों से भी संवाद किया। पश्चिमी सिंहभूम के उपायुक्त अनन्य मित्तल ने नोआमुंडी प्रखंड में कार्यरत स्वयंसेवी संस्था एस्पायर द्वारा संचालित कार्यों का जायजा लिया। उपायुक्त ने आदिवासी एसोसिएशन क्लब में बाल संरक्षण एवं अधिकार तथा बाल श्रम मुक्त क्षेत्र संबंधित आयोजित पंचायत प्रतिनिधियों के उन्मुखीकरण कार्यक्रम में भी शिरकत की। रांची के रातूचट्टी इलाके से पुलिस ने पांच लाख तीन हजार रुपए के नकली नोट के साथ एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया। हालांकि इस दौरान कार में बैठे अन्य लोग भागने में सफल रहे। रांची के उपायुक्त छवि रंजन ने भूमि अधिग्रहण अंतर्गत एनएचएआई और विभिन्न परियोजनाओं से संबंधित समीक्षा बैठक की। बैठक में उपायुक्त ने विभिन्न परियोजनाओं की समीक्षा करते हुए संबंधित पदाधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए। उन्होंने रैयतों को मुआवजा राशि तत्काल वितरित करने का निर्देश दिया। चतरा जिले के हंटरगंज थाना क्षेत्र अंतर्गत पांडेपुरा इलाके में कल अज्ञात अपराधियों ने एक बार फिर स्टोन क्रशर पर गोलीबारी की। बाइक सवार सभी अपराधी गोलियों की तड़तड़ाहट के सहारे स्टोन क्रशर पहुंचे और कार्यालय के ड्रॉवर में रखे बारह हजार नकदी लेकर फरार हो गए। पुलिस मामले की छानबीन में जुटी है।
धनबाद जिले में खनन विभाग की टीम ने पंडरा मोड़ से निरसा चौक के बीच चेकिंग लगाकर अवैध रूप से बालू का परिवहन कर रहे छह ट्रैक्टरों को जब्त किया। पुलिस प्राथमिकी दर्ज कर मामले की छानबीन में जुटी है। धनबाद जिले के सिंदरी बलियापुर सीमा पर छाई लदा एक पिकअप वैन अनियंत्रित होकर पलट गया। इस हादसे में दो महिलाओं की मौत हो गई, जबकि बारह से ज्यादा लोग घायल हैं। घायलों को इलाज के लिए स्थानीय अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बोकारो पुलिस ने 40 लाख रुपए बैंक डकैती मामले का 24 घंटे के अंदर खुलासा करते हुए चार आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। इंडियन बैंक शाखा से डकैती में शामिल पुलिस ने गिरफ्तार अपराधियों के पास से लूटे गए बीस लाख चौहत्तर हजार रुपए नकद और हथियार समेत अन्य सामान बरामद किए हैं। देवघर कोर्ट परिसर में अमित सिंह हत्याकांड मामले में पुलिस ने एक और आरोपी को पटना से गिरफ्तार किया है। पुलिसिया छानबीन में इस हत्याकांड मामले में आपसी रंजिश और विवाद के कारण घटना को अंजाम दिए जाने की बात सामने आ रही है। मानसून शुरू होने के साथ ही वन्य जीवों का प्रजनन काल शुरू हो जाता है। इस दौरान सुरक्षा और संवर्धन को ध्यान में रखते हुए देश भर के नेशनल पार्क बंद कर दिए जाते हैं। ऐसे में अब पलामू टाइगर रिजर्व के तहत बेतला नेशनल पार्क भी आज से बंद हो गया। ये नेशनल पार्क एक जुलाई से तीस सितंबर तक बंद रहेगा।
पश्चिमी सिंहभूम जिले के गुदड़ी थाना क्षेत्र में नक्सलियों ने तीन ट्रैक्टरों को आग के हवाले कर दिया। बताया गया है कि तीनों ट्रैक्टर गुदड़ी स्थित नदी से अवैध बालू की ढुलाई में लगे हुए थे, तभी मौके पर पहुंचे नक्सलियों ने ड्राइवर के साथ मारपीट की और ट्रैक्टर में आग लगा दी। नक्सलियों ने इस दौरान हवाई फायरिंग कर दहशत फैलाने की भी कोशिश की। आजादी का अमृत महोत्सव के उपलक्ष्य में आरपीएफ रांची मंडल द्वारा मंडल सुरक्षा आयुक्त प्रशांत यादव के नेतृत्व में मोटरसाइकिल तथा साइकिल रैली का आयोजन किया गया। महोत्सव का उद्देश्य रेल यात्री, आम जनता तथा रेल कर्मियों में देशभक्ति का जज्बा बढ़ाने और उन्हें एकजुटता पैदा करना था। पलामू गढ़वा रोड से डाल्टनगंज के बीच विशेष रेल टिकट चेकिंग की गई। वहीं लंबी दूरी की ट्रेनें जैसे गरीब रथ, अहमदाबाद एक्सप्रेस, जम्मू तवी एक्सप्रेस के लिए विशेष रूप से विशेष अभियान चलाया गया। इस चेकिंग में इकतालीस लोग बगैर टिकट पकड़े गए, जिनसे कुल सोलह हजार चार सौ रुपए जुर्माना वसूला गया। सरायकेला टाटा मुख्य मार्ग पर बीएसएनएल ऑफिस के पास संदेहास्पद स्थिति में एक व्यक्ति की शव बरामद हुई है। शव के लगभग 20 फीट की दूरी में उसका बाइक भी बरामद हुआ है। मृतक की पहचान खरसावां थाना अंतर्गत बाड़ा बाम्बो के तेलांगडी निवासी के 24 वर्षीय शिवशंकर बोदरा के रूप में हुई है। साहिबगंज स्टेशन में तैनात आरपीएफ टीम ने गुप्त सूचना के आधार पर सर्च अभियान चलाकर प्लेटफॉर्म संख्या तीन से अंग्रेजी शराब की 104 बोतलें बरामद की है, जिसे जिला उत्पाद विभाग को सौंप दिया गया है। खूंटी की पुलिस अधीक्षक की उपस्थिति में पुलिस पदाधिकारियों और पुलिस कर्मियों को न्यायालय में गवाही के दौरान तकनीकी पहलुओं पर फोकस करने के लिए कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस दौरान विशेषज्ञों ने गवाही के दौरान बरती जाने वाली सावधानियों और अन्य तकनीकी पहलुओं पर जानकारी दी।
चतरा सदर अस्पताल में तीन माह से एंटी स्नेक वेनम इंजेक्शन उपलब्ध नहीं होने से लोगों को परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। बताया है कि बारिश के मौसम में आए दिन सर्पदंश की घटनाएँ घट रही हैं। सदर अस्पताल हो या सभी प्रखंडों का सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, सभी जगह सर्पदंश के शिकार लोगों का पहुँचना जारी है। परंतु जब सदर अस्पताल में ही वैक्सीन उपलब्ध नहीं रहने से मरीज और उनके परिजन परेशान हैं। राज्यपाल रमेश बैस और मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने डॉक्टर्स डे पर दिन रात मेहनत कर लोगों की सेवा करने वाले चिकित्सा कर्मियों और स्वास्थ्य कर्मियों को बधाई और शुभकामनाएँ दी हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि समस्त देश और राज्यवासी आपके सेवा भाव और समर्पण का ऋणी रहेगा। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने परमवीर चक्र से सम्मानित अमर शहीद अब्दुल हमीद की जयंती पर उन्हें नमन किया। मुख्यमंत्री ने कहा कि वर्ष 1965 के भारत पाक युद्ध के दौरान अब्दुल हमीद जी अदम्य वीरता और पराक्रम का परिचय देते हुए वीर गति को प्राप्त हुए थे। श्री सोरेन ने कहा कि इस बलिदान को देश हमेशा याद रखेगा। आगामी 3 से 23 जुलाई तक बेंगलुरु में आयोजित जूनियर भारतीय महिला हॉकी टीम के राष्ट्रीय कैंप में सिमडेगा के चार खिलाड़ी चयनित किए गए हैं, जिनमें से तीन खिलाड़ी ब्यूटी डुंगडुंग, महिमा टेटे और दीपिका सोरेंग दो दिन पहले ही आयरलैंड से लौटी थीं और ब्यूटी और महिमा आज सिमडेगा तथा दीपिका राउरकेला से बेंगलुरु के लिए रवाना हुई। वहीं एक खिलाड़ी काजल बाड़ा पूर्व से ही बेंगलुरु में ही हैं। विद्युत संयंत्रों की बिजली उत्पादन में एनटीपीसी पकरी बरवाडीह का योगदान अहम साबित हो रहा है। पकरी बरवाडीह कोयला खनन परियोजना ने इस वर्ष जून महीने में एनटीपीसी के विभिन्न विद्युत संयंत्रों को करीब 280 कोयला रैक भेजकर एक नया रिकॉर्ड बनाया है। इसके साथ ही कोयला प्रेषण में भी करीब 70 प्रतिशत की वृद्धि हासिल की गई है, जबकि कन्वेयर द्वारा भेजे गए कोयले की मात्रा में भी करीब 18 प्रतिशत की वृद्धि हुई है। और आइए अब देखते हैं स्वतंत्रता संग्राम में कितना खास है आज का दिन।
आज की कड़ी में हम स्वाधीनता सेनानी और समाज सुधारक सुमित मेहता का स्मरण कर रहे हैं। उनका जन्म पहली जुलाई 1877 को गुजरात के सूरत में हुआ था।
मेहता ने 1910 से 1911 के दौरान चीन, Japan, Germany, France, England, America और कनाडा की यात्रा की। इस दौरान वे मैडम कामा, श्यामजी कृष्ण वर्मा और वीरेंद्र नाथ चट्टोपाध्याय जैसे भारतीय क्रांतिकारियों से मिले। इन बैठकों से उनकी विचारधारा का विकास हुआ और वे स्वतंत्रता संघर्ष में शामिल होने के लिए प्रेरित हुए। वे रामकृष्ण परमहंस, स्वामी विवेकानंद और उमर खय्याम के धार्मिक विचारों और कार्यों से प्रभावित हुए।
गोपाल कृष्ण गोखले से प्रभावित होकर Sumit Mehta Servants of India Society से जुड़े और शेष जीवन जन सेवा के लिए समर्पित करने का फैसला किया।
सुमित मेहता ने 1927 में गुजरात में बाढ़ राहत कार्यों में भी भाग लिया। वे 1928 में बारदोली सत्याग्रह के दौरान अपनी पत्नी के साथ सरभो शिविर के प्रभारी रहे। उन्होंने उन्नीस में युवा सम्मेलन आयोजित किया। मेहता ने बड़ौदा प्रजामंडल के दो सम्मेलनों की अध्यक्षता की।
वे साबरमती, विसापुर और नासिक में पाँच वर्ष तक जेल में रहे। उन्होंने किसानों, श्रमिकों और जनजातीय लोगों के कल्याण के लिए भी काम किया।
जाने माने लेखक सुमित मेहता ने अपने जीवन के बारे में आत्मकथा के नाम से पुस्तक भी लिखी, जो उनके निधन के उपरांत उन्नीस सौ इकहत्तर में प्रकाशित हुई। उनकी अन्य पुस्तकों में समाज दर्पण और हालिह जमीन्ना गुलामो शामिल हैं। 15 दिसंबर 1968 को सुमित मेहता का निधन हो गया।
आज हम राष्ट्रवादी सुशीला चेन त्रेहन का स्मरण भी कर रहे हैं। उनका जन्म पहली जुलाई 1923 को पंजाब के पठानकोट में हुआ था। सुशीला उत्साही स्वतंत्रता सेनानी और सामाजिक कार्यकर्ता थी।
सुशीला के पिता मथुरादास त्रेहन अपने क्षेत्र में कांग्रेस पार्टी के संस्थापक सदस्यों में शामिल थे। वे आर्य समाज के प्रमुख सदस्य भी थे। सुशीला कम उम्र में ही आर्य समाज से जुड़ गईं। जब वे उसकी आरंभिक सभा में भाग ले रही थीं और सभा स्थल को घेरे खड़ी पुलिस के लाठीचार्ज में उन्हें भी चोट आई, तब सुशीला ने अन्याय के विरुद्ध लड़ने का निर्णय लिया।
वे राजनीतिक कार्यकर्ता बन गई और 1941 में लंदन चली गईं। उन्होंने बीबी रघबीर कौर के साथ काम किया, जो पंजाब प्रांतीय विधानसभा में कीर्ति गदर पार्टी की सदस्य थी।
सुशीला त्रेहन अंग्रेजों से लड़ाई के लिए शकुंतला आजाद के साथ भी शामिल हुई।
भारत की स्वतंत्रता के उपरांत सुशीला त्रेहन ने बच्चों के लिए शिक्षा को प्रोत्साहन देना जारी रखा और बालिकाओं के लिए तीन विद्यालय और एक सह शिक्षा विद्यालय खोला। वे डाडूवाल में अपनी ग्राम पंचायत परिषद की पहली महिला पंच थीं। उन्होंने व्यावहारिक धरातल पर दहेज, घरेलू हिंसा और जातिवाद की समस्याओं को दूर करने के लिए तथा अंतरजातीय विवाह के लिए संघर्ष किया। वर्ष 2011 में उनका निधन हो गया।
हम आज स्वतंत्रता सेनानी आलेख पात्रा का भी स्मरण कर रहे हैं। उनका जन्म पहली जुलाई 1923 को हुआ था। अहिंसक नागरिक अवज्ञा के माध्यम से पात्रा को ओडिशा के विभिन्न क्षेत्रों में नागरिक अधिकारों और पर्यावरण संरक्षण के लिए आंदोलन करने की प्रेरणा मिली।
आलेख पात्रा स्कूल के दिनों में ही स्वाधीनता आंदोलन में भाग लेने लगे। अपने मित्रों के साथ उन्होंने ब्रिटिश राज के विरोध में नीमापाड़ा पुलिस थाने में आग लगा दी। पात्रा को पकड़ लिया गया और पूरी जेल भेज दिया गया। जेल से छूटने पर पात्रा कोलकाता चले गए और राष्ट्रवादी गतिविधियाँ जारी रखी।
घर जाते समय पुरी रेलवे स्टेशन पर उन्हें पुनः गिरफ्तार कर लिया गया और जेल भेज दिया गया। जेल में वे अपने कपड़े बनाने के लिए चरखा काटने लगे। पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए शौचालयों की साफ सफाई करना, रोजाना समूह में प्रार्थना करना और गांधी जी के अन्य निर्देशों का पालन करना भी जेल में उनकी दिनचर्या थी। जेल से छूटने पर वे वर्धा चले गए और स्वराज, होम रूल और अन्य सर्वोदय कार्यों का प्रशिक्षण लिया।
आलेख पात्रा जीवन भर राष्ट्र सेवा करते रहे। 17 नवंबर 1999 को उनका निधन हो गया।
और आखिर में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। भगवान जगन्नाथ की रथ यात्रा में श्रद्धालुओं की उमड़ी भीड़। राज्यपाल और मुख्यमंत्री ने की पूजा अर्चना। भाई बलभद्र और बहन सुभद्रा के साथ मौसी बाड़ी पहुँचे भगवान जगन्नाथ। माल और सेवा कर जीएसटी दिवस आज। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा, जीएसटी कर संग्रह में लगातार हो रही है वृद्धि। देवघर एयरपोर्ट से अब बोइंग सात भी भरेगा उड़ान। मिला एरोड्रम का लाइसेंस। 12 जुलाई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे उद्घाटन।